Hello friends, welcome to our channel Only Excellence. So हमारा कैलेंडर स्टार्ट हो चुका है Reasoning में एंड आज हमारा सेकंड पार्ट है कैलेंडर का, ठीक है। सो, आज हम पढ़ेंगे Calendar Part 2। कैलेंडर पे हमने कई टाइप के क्वेश्चंस कर चुके होंगे। कैलेंडर जो बच्चों ने पुराना वीडियो नहीं देखा होगा सोचेंगे भाई कैलेंडर में क्या है ऐसा बताने लायक। बहुत अच्छे क्वेश्चंस आते हैं कैलेंडर से, क्वेश्चंस जरूर आते हैं। आपका कोई भी एग्जाम हो, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो, कैलेंडर से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। It's a part of your syllabus, चाहे वो आप सी सेट का सिलेबस कहिए, चाहे एसएससी कहिए, चाहे स्टेट पीसीएस कहिए, चाहे सीजीएल कहिए, एनटीपीसी कहिए, एनएचपीसी, कोई भी एग्जाम दीजिए आप, अगर aptitude is a course, so आपका कैलेंडर is a syllabus, ठीक है। कैलेंडर इसका मतलब ये नहीं है कि कैलेंडर मतलब आपको 2021 का कैलेंडर पूछेगा कि आज कौन सी डेट है। कैलेंडर से मैंने आपको बताया कि कई तारीख तरीके के क्वेश्चंस पढ़, आ सकते हैं। तो जो हमने फर्स्ट देखा था, जो हमने फर्स्ट टाइप देखा था, मैंने आपको आज चलिए कुछ क्वेश्चंस के साथ हम रिवीजन करते हैं जिसलिए कंसेप्ट और अच्छा क्लियर हो आप सबका, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं कि इलेवेंथ मार्च, जो हमारा फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन था, इलेवेंथ मार्च 2011 को अगर संडे था, if on 11th March 2011 it was a Sunday, then 11th March 2012 को क्या होगा, कौन सा दिन, दिन होगा, ठीक है। सो ये है जब आपका डेट आपकी सेम रहे, मंथ सेम रहे, केवल ईयर चेंज कर दिया जाए, ठीक है। अभी ईयर आपका एक साल से बढ़ाया गया है, मैंने आपको बताया है कि ईयर कितने भी ईयर्स बढ़ा सकता है, वो 2021 भी पूछ सकता है। तो इसको हमने कैसे किया था, इसको आपने सिंपली अगर एक साल बढ़ रहा है और बीच में कोई भी leap year नहीं आ रहा है तो वन डे खिसकता है आगे, यानी संडे प्लस वन हो जाएगा। लेकिन अगर कोई leap year आ गया है इसके और इसके बीच में, तो जितने leap year आएंगे उतने डेज एक्स्ट्रा होते हैं, ये मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे देखिए 2011 और 2012 के बीच में आपका 12 is a leap year, 12 is a leap year, but आपको अब देखना है कि ये इफेक्ट कर रहा है कि नहीं। तो leap year कब इफेक्ट करता है, जब आपकी फरवरी आ रही हो, फेब्रुअरी, क्योंकि leap year में फरवरी के ही तो डेज में डिफरेंस रहता है। तो यहाँ पे देखिए ये आपका मार्च है, यानी इसके और इसके बीच में फरवरी आ चुकी है 12 की, तो इसका मतलब leap year आ चुका है। तो प्लस वन की जगह आप करेंगे प्लस टू। क्यों प्लस टू किया, क्योंकि अगर ये जनरल ईयर होते दोनों, अगर मैं यहाँ पे ट्वेल्व कर देती और यहाँ पे थर्टीन कर देती तो इसका मतलब क्या होता कि इसमें leap ईयर नहीं आया आपका, मतलब leap ईयर तो है लेकिन फरवरी बीत चुकी है, ठीक है, फरवरी मार्च के पहले आ गई है, ये मार्च से अगले मार्च पूछ रहा है, ठीक है, ये इस मार्च की डेट पूछ रहा है, तो अब इन दोनों के बीच में leap ईयर नहीं आएगा। तो अगर मैं थर्टीन का पूछती तो आप सिंपली क्या कह देते, क्योंकि यहाँ पे कोई leap ईयर नहीं है दोनों के बीच में, इसलिए आप प्लस वन कर देते। लेकिन मैंने क्या बोला है, मैंने आपको इलेवन से ट्वेल्व पूछा है, इलेवन से ट्वेल्व अगर मैंने पूछा है तो आपका leap ईयर, ये ट्वेल्व का जो leap ईयर है वो इसको अफेक्ट कर रहा है क्योंकि फरवरी मार्च के पहले आती है। तो ट्वेल्थ यानी leap ईयर की फरवरी जो है आपके इस इस ईयर के जो आपका डिफरेंस है उसके बीच में आ गई है। तो चूंकि एक leap ईयर पड़ रहा है यानी एक आपका leap ईयर आ गया, तो आपने प्लस वन की जगह प्लस टू कर दिया है। तो प्लस टू का मतलब क्या हो गया कि अगर संडे था मेरा इलेवन को, 2011 को इलेवेंथ मार्च को संडे था, तो अभी क्या हो जाएगा, अभी ये मंडे एंड अगला क्या है, हमें कितना आगे लेना है, टू आगे लेना है, तो फर्स्ट हो गया मंडे, सेकंड हो गया ट्यूसडे, ठीक है। तो इसका मतलब है कि 2012 को ट्यूसडे होगा, ठीक है। मैं आपको बार बार फिर से बोल रही हूँ, आज भी जो मैं ये बोल रही हूँ कि ये संडे है, इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने कैलेंडर रटा हुआ है और ये संडे होगा। डेफिनेटली हम आगे ये भी सीखेंगे कि कैसे किसी गिवन डेट में आप कोई भी डे निकाल सकते हो, लेकिन फिलहाल चूंकि अभी आपने नहीं सीखा है इसलिए मैं आपको बता दूं, मैंने ऐसे ही रैंडमली कोई डे ले लिया है और कोई डेट ले ली है और इसके हिसाब से ये क्वेश्चन आपका है, ठीक है, ये आंसर आपका आ रहा है। आप अगर कैलेंडर में देख के एग्जैक्ट डेट लेते, डे लेते हैं तो उसके हिसाब से आपको एग्जैक्ट डे मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन या शायद सेकंड टाइप का था, जो भी हो, ये एक प्रकार हो गया। अगला क्या है हमारा, अगला मैंने आपको क्या बताया था कि अगर मान लीजिए आपको टेंथ मार्च दिया है, टेंथ मार्च 1989 दिया है, ये बोल रहा है कि आपका सैटरडे है, टेंथ मार्च 1989 को सैटरडे है, ठीक है। चलिए एक आपके लिए सही ले लेती हूं मैं, नाइन्थ नवंबर 1986 को, नाइन्थ नवंबर 1986 को अगर संडे है, अगर संडे था, नाइन्थ नवंबर 1986 को अगर संडे था, तो आपको बताना है कि सेकेंड जनवरी सेकेंड जनवरी 1987 को कौन सा डे होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपके लिए एग्जैक्ट डे ले लिया है, जिसलिए आप लोग कंफ्यूज ना होइए, ठीक है। ये डेट मुझे याद थी, ये डे याद था तो मैंने ले लिया यहाँ पे, ठीक है। तो सेकेंड जनवरी 1987 का आपको निकालना है। तो इसको कैसे करते हैं आप, इसको सिंपली कैसे किया जाता है, इससे इसके बीच में कितना टाइम बीत चुका है आपको ये देखना रहता है। अगर ये 1987 नवंबर के बाद का रहता तब तो आप सीधे प्लस वन ईयर कर देते। तो सबसे पहले इस, इस चीज के लिए क्या करते हैं आप, इस ये डेट यहाँ लाते हैं, यानी इन डेट्स के बीच का डिफरेंस निकाल लेते हैं, ठीक है। यानी ये जो यहाँ पे डेट दिया है सेम डेट का आप इस पे लेते हैं कि क्या डिफरेंस होगा, ठीक है, सेम ईयर होने पे। तो आप देखिए, अगर मैं मानूं कि ईयर्स का डिफरेंस अभी आप हटा के चलिए, केवल डेट देखिए, तो नाइन्थ नवंबर और सेकेंड जनवरी के बीच में कितने दिन हैं, नवंबर में कितने दिन होते हैं, थर्टी डेज होते हैं, थर्टी में नौ तो बीत चुके हैं, बचे कितने, ट्वेंटी वन डेज आपके बच गए नवंबर के। देन दिसंबर में कितने दिन होते हैं, थर्टी वन डेज होते हैं। जनवरी में कितने दिन हो, दिए होते हैं, होते तो थर्टी वन है, लेकिन आपको लेना सेकंड तक का है, तो आपने जनवरी के दो दिन ले लिए, टोटल हो गया आपका कितना, इक्कीस और इकतीस कितना हो गया आपका फिफ्टी टू, फिफ्टी टू और टू कितना हो गया फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर डेज आपको मिल गई। अब ये 54 डेज से आपका ये सेकेंड जनवरी 1987 ही आ गया है, क्योंकि 6 के बाद 7 आ गया है। अगर मान लीजिए यही 88 होता तो आप उसको क्या करते, सेकेंड जनवरी 86 या 87 निकालते और फिर उस पर प्लस वन ईयर का ऐड कर देते, ठीक है। ये 54 डेज आ गया। लेकिन अभी आपको ये चेक करना है कि इसके बीच में कोई leap ईयर आया है क्या। अगर leap ईयर आया है तो प्लस वन आपको करना है, जितने leap ईयर आए होंगे उसमें आपको हर leap ईयर का एक दिन ऐड करना है। तो यहाँ पे देखिए कोई leap ईयर नहीं आया है दोनों के बीच में, क्योंकि 88 is a leap year, तो कोई leap ईयर नहीं है। यहाँ 1988 होता तो leap ईयर होता, वो भी इफेक्ट नहीं करता क्योंकि यहाँ जनवरी है, ठीक है। नाइन, अगर मैं 89 ले लेती तो आपको एक leap ईयर 88 वाला इसके बीच में मिल जाता, लेकिन चूंकि मैंने 87 लिया है, कोई leap ईयर नहीं है, तो मैं कुछ ऐड नहीं करूंगी, सिंपली लिख दिया 54। इस 54 को हमको 7 से डिवाइड करना है। कितनी बार डिवीजन जा रहा है, यानी क्वोशंट, क्वोशंट से आपको कोई मतलब नहीं, आपको मतलब है रिमाइंडर क्या बच रहा है आपका। तो रिमाइंडर इज, इसमें देखिए क्या बचेगा, 5 बचेगा। क्यों? क्योंकि 49 आपका जाएगा तो 554 होता है। तो आपका रिमाइंडर जो है, आपका रिमाइंडर आ गया यहाँ पे 5, ठीक है। इस 5 रिमाइंडर को आप लेके डेज बढ़ा दीजिए इसमें संडे में। तो अगर आपका मंडे पहला हो गया, ट्यूसडे दूसरा, वेडनेसडे तीसरा, थर्सडे फोर्थ एंड फ्राइडे पांचवा दिन हो गया आपका, ठीक है। यानी अगर नाइन्थ नवंबर 1986 को संडे था तो आपको सेकेंड जनवरी 1987 को फ्राइडे होगा। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चंस किए थे।
अगला हमने क्या देखा था कि भाई जब आपको ईयर में डिफरेंस ज़्यादा दिया रहे, ईयर में डिफरेंस दे दिया रहे, मंथ में भी डिफरेंस दे दिया रहे, तब कैसे निकालेंगे। चलिए उसका भी एक क्वेश्चन ले लेती हूँ मैं, इसलिए आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो देखिए मान लीजिए अगला हमने क्या देखा था कि अगर third Feb third Feb 1984 was, मान लीजिए फ्राइडे ले लेते हैं, अगेन मैंने रैंडमली कोई भी डे लिया हुआ है, ठीक है, फ्राइडे ले लिया। तो आपसे मैं पूछूं कि थर्ड फेब 1994 को कौन सा दिन होगा, ठीक है, तो कितने ईयर्स का डिफरेंस है, सिंपली आप ईयर्स का डिफरेंस देखिए, 10 साल का डिफरेंस हो रहा है तो 10 ऐड कर देंगे। फिर आपको क्या देखना है कि इसके बीच में कितने leap year आपके मिल रहे हैं। देखिए कितने leap year आपको मिल रहे हैं, सिंपली 84 फरवरी, अब यहाँ थर्ड फरवरी है और यहाँ 84, 84 एक खुद एक leap year है, ठीक है, चूंकि ये leap year है इसलिए इसकी फरवरी इफेक्ट करेगी। अब करेगी कि नहीं करेगी फाइनलाइज होगा इस डेट से। तो फरवरी है, थर्ड है, तो ट्वेंटी नाइन्थ वाली जो डेट आएगी फरवरी की वो इस थर्ड के बाद आएगी, ठीक है, यानी इसके बीच में आएगी। तो प्लस आपने उसका 84 का leap year ऐड कर लिया, then 88 भी आ रहा है आपका तो उसका leap year ऐड कर लिया, then अगला leap year आपको 92 का मिलेगा तो उसको भी ऐड कर लिया। तो आपके ने तीन leap year के तीन डेज एक्स्ट्रा कर लिए, कितना हो गया आपका 10 प्लस थ्री हो गया, यानी 13 हो गया। इस 13 को आप डिवाइड कर दीजिए 7 से, 7 से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर आपका बचेगा 6। क्वेश्चन पार्ट से मतलब नहीं है आपको, रिमाइंडर से मतलब है। रिमाइंडर यहाँ पे आपको 6 बचता है। आप अगर 6 देखिए तो फ्राइडे के बाद 6 डेज आप ऐड कर दीजिए तो आपको मिलेगा Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday, आपको थर्सडे मिलेगा, ठीक है। यानी अगर third February 1984 was a Friday, then third February 1994 would be a, क्या होगा आपका, थर्सडे आया है, थर्सडे, हाँ थर्सडे आया ना आपका, कितना 6 ऐड कर रहे हैं ना, तो सिंपली एक दिन पहले हो जाएगा ना आपका, 7 दिन होता तो फ्राइडे होता, एक दिन पहले हो जाएगा तो थर्सडे हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका थर्सडे, सिंपली आपका थर्सडे हो जाएगा। तो इस तरीके से आप क्वेश्चंस देख चुके हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करिए। वैसे बच्चों ने कमेंट्स बहुत कम किए हैं, नहीं किए हैं कमेंट्स तो नहीं किए हैं, बच्चों ने मेल्स ज़रूर किए हैं कुछ एक दो, बट, अ, ये कोई, अ, मतलब इतना अच्छा मुझे नहीं लगा कि आप लोग कर रहे हैं अच्छे से, ठीक है। सो आप, मैं आप लोगों को फिर से यही कहूँगी, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए क्वेश्चंस की। एंड साथ साथ जिस समय हम आपको वीडियो दिखाते हैं, जिस समय हम वीडियो अपलोड करते हैं, उसी समय अगर आप देखेंगे तो आपका भी रिफ्रेश रहता है एंड आप जो क्वेश्चंस पूछते हैं हम भी उससे रिफ्रेश रहते हैं, तो हम भी इमीडिएटली आंसर देने में एलिजिबल रहते हैं। अदरवाइज पुराने वीडियोस के कमेंट्स जाकर देखना, फिर उस पर क्या क्वेश्चन था वो हमें याद नहीं रह पाता है, ठीक है, कि मैंने उस समय क्या क्वेश्चन आपको दिया था। Then I have to watch full video.
एंड उसके लिए अगेन मैं बोलूँगी, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please do subscribe our channel and don't skip the video, please watch it full and please share with your friends, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। और don't forget to hit the bell icon to get the updates on new videos, ठीक है। सो, चलिए अब आज जो हम देखेंगे, आज हम देखेंगे कि मान लीजिए आपको आ जाए कि थर्ड जून 1968 को कौन सा दिन था, थर्ड जून 1968 को कौन सा दिन था, ठीक है। या चलिए कई लोगों को फेमस डेज तो याद ही होंगे, अपना इंडिपेंडेंस डे कर देते हैं कि फिफ्टींथ अगस्त 1947 को कौन सा दिन था, ठीक है। या ट्वेंटी सिक्स जनवरी 1950 को कौन सा दिन था। अगर मैं ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ गए तब आप कैसे करेंगे। इसके लिए मैं आपको कुछ कोड्स बताऊंगी, आपको वो कोड्स याद करने हैं और याद करने का मैं आपको तरीका भी बता दूंगी जिसलिए आपको इजीली याद हो जाए, ठीक है। चलिए तो आप ये याद रखिएगा, हम चलिए थर्ड जून भले ना याद रहे आपको, लेकिन फिफ्टींथ अगस्त और ट्वेंटी सिक्स जनवरी का आपको जरूर याद रहेगा क्वेश्चन, सो हम उसी को देख लेंगे, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट। हम सबसे पहले बात करते हैं कोड की। तो देखिए आपके जो मंथ्स हैं, मंथ्स ऑफ द ईयर जो हैं वो आपको ट्वेल्व, ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, तो ट्वेल्व हिस्से में डिवाइड, डिवाइडेड रहते हैं, January, February, March, then April, May and June, ठीक है। देन आपका अगला क्या है, July, August, September, then October, November and December. ये आपके बारह महीने हो गए, ठीक है। अब मैं आपको कोड जो बताऊंगी बहुत इंपॉर्टेंट है याद करना, उनको बिल्कुल गलत मत कीजिएगा, इसलिए मैं आपको ट्रिक के साथ बताऊंगी। तो बस आपको बारह याद रखना है, ट्वेल्व, ट्वेल्व याद रखिए। तो ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होता है, वन फोर्टी फोर, तो मैंने लिख दिया वन फोर्टी फोर, ठीक है। देन हमारे पास दिन कितने होते हैं, सात, तो बारह, क्योंकि महीने बारह, तो आपने महीने जितने महीने होते हैं उसका स्क्वायर कर दिया, फिर उसमें जितने दिन होते हैं, सात दिन होते हैं ना हफ्ते के, तो उसको घटा दीजिए बारह में, तो ट्वेल्व में आप सेवन घटाएंगे तो पाँच आता है, पाँच का स्क्वायर कीजिए तो ट्वेंटी फाइव। लेकिन हम तीन तीन का पेयर लेके चल रहे हैं क्योंकि तीन जो है वो ट्वेल्व को डिवाइड करेगा, थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है, तो हम तीन तीन का पेयर लेके चल रहे हैं, दो दो का नहीं। तो जब तीन तीन का पेयर लेके चल रहे हैं तो हमने ट्वेंटी फाइव की जगह हमें थ्री डिजिट लिखना है, तो हमने जीरो ट्वेंटी फाइव कर दिया, ठीक है। तो ये हो गया पाँच का स्क्वायर, ये हो गया बारह का स्क्वायर।
अब आता है छः का स्क्वायर, पाँच के बाद कौन सा आता है? सिक्स, तो यहाँ पे कर दीजिए सिक्स का स्क्वायर, अगेन इसको थ्री डिजिट में लिखना है तो जीरो थ्री सिक्स कर देते हैं आप, ठीक है। अब लास्ट आप क्या करते हैं, ना पाँच का स्क्वायर ना छह का स्क्वायर, यहाँ पे 144 लिखा था ना आपने बारह के स्क्वायर का, इसी में दो ऐड कर दीजिए तो वन फोर आपका सेम रहेगा और लास्ट वाला जो दिसंबर है वो आपका क्या हो जाएगा, आपका वो सिक्स हो जाएगा, यानी वन फोर फोर की जगह वन फोर सिक्स हो जाएगा। तो बहुत इजी है याद रखना। आप नंबर ऑफ मंथ्स कितने होते हैं, बारह होते हैं, तो पहला बारह का स्क्वायर कर दीजिए, लास्ट बारह के स्क्वायर में दो ऐड कर दीजिए बस। एंड बीच के दो क्या होगा, एक होगा पांच का स्क्वायर, दूसरा होगा छह का स्क्वायर, ये आपको ध्यान रखना है। अब अगर मैं बोलूँ चौथा महीने का पूछा मुझसे, फोर्थ मंथ का, तो फोर्थ मंथ मेरा अप्रैल है, यानी ये फोर्थ मंथ है, तो मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, मैं डायरेक्ट इसमें आऊंगी जीरो टू फाइव। तो अगर मुझे अप्रैल दिया है तो मैं ये जीरो उठाऊंगी। अगर मुझे अक्टूबर दिया है, अक्टूबर, तो मैं अक्टूबर टेंथ होता है तो थ्री थ्री का पेयर बना है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो इधर तक तो कोई मतलब ही नहीं है सिक्स तक। हमारा लास्ट वाला पेयर काम करेगा टेंथ वाले में, ये टेंथ का है तो इसका कोड मैं वन ले लूंगी, ठीक है। सो इस तरीके से आपको ये कोड याद रखने हैं। क्या है, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, लास्ट वाला पहले तीन ट्वेल्व का स्क्वायर लेना है, लास्ट तीन ट्वेल्व के स्क्वायर में दो को ऐड कर देना है, यानी 144 लिया था, यहाँ 146 कर देना है। और बीच के जो दो बचते हैं तो पहला वाला पाँच का स्क्वायर, दूसरा वाला छः का स्क्वायर, दैट्स इट. कुछ भी नहीं करना है, आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत कंफ्यूजिंग दिए रहेंगे आपको वीडियोस में, बुक्स में, कैसे याद करो वैसे याद करो, सेंटेंस लंबे लंबे बना के दे देंगे, कुछ भी नहीं करना है। नंबर ऑफ मंथ्स तो आपको याद ही है ना, बारह याद रखिए। अगर आपको ये भी पांच भी नहीं याद रह पाता है तो मैंने आपको बताया वीक में सात दिन होते हैं ना, तो वो सात को आपको बारह में माइनस करना है तो पांच ही आता है ना, उसका स्क्वायर कर लीजिए। पांच की अगली डिजिट क्या होती है, छः, छः का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। और फिर आपको दो ऐड कर देना है पहले वाले में, तो बस इतना करना है और कुछ भी नहीं करना, ठीक है। तो ये हो गया आपका मंथ्स के कोड, ठीक है। अभी मैं इसको इरेज कर रही हूँ, आप लोगों के पास आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले ही लिया होगा या आप लिख लीजिएगा कॉपी में, ठीक है। अभी नेक्स्ट है हमारा ईयर्स के ईयर्स का कोड। मैं आपको उसका भी एक ट्रिक बता रही हूँ, बहुत इजी ट्रिक है, आप याद रखिएगा। देखिए सबसे पहले तो मैं आपसे ये बता दूं, आपके क्वेश्चंस में जो देता है मोस्टली आपको नाइनटीन हंड्रेड से ऊपर का ईयर देगा या 2021, 2022, मतलब 2000 से ऊपर का देगा, यानी या तो 2000 के ईयर्स की सीरीज देगी देगी या 1900 की। लेकिन फिर भी जो आपका क्वेश्चन पेपर सेट कर रहा है एग्जामिनर, उसका मूड क्या है नहीं जाना जा सकता, ठीक है। अगर उसने 1500 दे दिया तो, अगर उसने 1800 दे दिया तो देन आप कहोगे यार ये तो मैम ने पढ़ाया नहीं। No, I won't, uh, let this happen. So मैं आपको जो ट्रिक बता रही हूँ उसमें मैं शुरू से लेके चल रही हूँ, ठीक है। सो आपको सबसे पहले याद रखना है, मैं स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि फिफ्टीन, पंद्रह से पंद्रह से अगर मैं 20 तक आऊँ तो 5 होता है, तो 15 से स्टार्ट करती हूँ मैं। 15 के जितने भी आपके ईयर्स होंगे, 1500 से लेके 1500 से निन्यानवे, 1599 तक, फिर 1600 से 1699 तक, फिर 1700 से 1799 तक, ठीक है, फिर 1800 से 1899 तक, ठीक है, 1900 से 1999 तक, ठीक है। आपको देखना है, सिंपली आपको क्या करना है, यहां पे रखना है six, sorry, six four two zero. अभी 1500 वाली सीरीज में आप फिर पीछे जा सकते हैं, वो आ जाएगा, ठीक है। अभी हम 1600 से लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो 1600 से स्टार्ट करिए, 1699 आपका 6 है कोड, 1700 से 1799 तक का ईयर दे तो 4 है कोड, 1800 से 1899 तक का कोड दे तो 2 है कोड, एंड फिर आपका 1900 से 1999 तक का अगर कुछ दे तो 0 है कोड, ठीक है। यानी अगर मुझे 1947 दिया है तो मैं 1900 देखूंगी, तो ये 1900 की सीरीज है तो मैं कोड उसका 0 ले लूंगी, ठीक है। फिर आप आ जाइए 2000 से 2099 तक, अगेन 6 की सीरीज स्टार्ट होगी, 6420, 6420, यही पीछे रिपीट होगा, यही आगे रिपीट होगा। तो ये मेरी अगेन 6 की सीरीज स्टार्ट होगी, तो इसका कोड हो जाएगा 6, ठीक है। फिर आपका 2100 से 2199 तक इसका कोड हो जाएगा 4, 2200 से 2299 तक इसका कोड हो जाएगा आपका 2, और 2300 से 2499 तक इसका कोड हो जाएगा 0। यानी आपको 6420 ये, ये याद करना है आपको बस, ठीक है। आपको 6420 याद करना है, 0 1900 से 1999 तक और फिर 2000 से 2099 तक के लिए 6। ये दो कोड आपको याद रखना है, मोस्टली ये दो याद रखिए, 1900 और 2000 वाला, बाकी सारे आपको खुद ही याद हो जाएंगे, ठीक है।
1900 वाला याद है तो पीछे चले जाइए zero two four six, and अगर 2000 वाला याद है तो आगे नीचे चले जाइए सिक्स फोर टू ज़ीरो, ठीक है, बस इतना करना है। तो चलिए आप क्वेश्चन हम देख लेते हैं, कोड्स आपको पता चल चुके हैं, आप क्वेश्चंस देख लेते हैं कैसे करने हैं, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट। पहला हमारा क्वेश्चन था फिफ्टींथ अगस्त 1947 को कौन सा दिन था? अभी तक तो आप सब लोगों ने सर्च भी कर लिया होगा, कई लोगों को पता भी होगा, यूपीएससी की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं पता होगा उनको कौन सा दिन था। चलिए हम निकालते हैं कि कौन सा दिन था, ठीक है। सबसे पहले आपको डेट लेनी है, ठीक है। डेट क्या है? 15। अब चूंकि डेट से आपका मतलब क्या होता है, हर जगह आपको एक चीज ध्यान रखनी है, date, days, number of days केवल तभी काम आते हैं जब वो वीक के आगे हो, मतलब वीक से हट के हो। वीक यानी वन वीक, यानी वन वीक का मतलब होता है सेवन डेज, यानी ये सात दिन अगर आ रहे हैं तो आपके किसी काम के नहीं, इस सात से एक्स्ट्रा रिमाइंडर जो आ रहा है वो आपके काम का होता है। तो आप इसको सेवन से डिवाइड कर दीजिए फिफ्टीन को, आपको क्या लेना है इसका, इसका रिमाइंडर लेना है, इसका रिमाइंडर आ जाएगा वन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन जाएगा, वन रिमाइंडर आ जाएगा। अगस्त, अगस्त यानी हमारा आठवां महीना, ठीक है, यानी पहला थ्री की सीरीज छोड़ देंगे, दूसरी थ्री की सीरीज छोड़ देंगे, ये सिक्स होता है, तीसरी सीरीज तो हमारा क्या था, पहला ट्वेल्व का स्क्वायर, सेकंड पांच का स्क्वायर, थर्ड सिक्स का स्क्वायर, यानी zero three six, zero three six यानी सेवन एट नाइन, यानी हमारा अगस्त का कोड है थ्री, ठीक है। अगला है 1947, तो आप 19 को देखिए, 19 की सीरीज, 19 की सीरीज का कोड है आपका जीरो, 19 की सीरीज का कोड क्या है, जीरो है, तो यहां आपने जीरो लिखा। 47, अगेन 47 को आपको 7 से डिवाइड करना है, ठीक है। फिर आपको 40, केवल इसके ये दो डिजिट लेने हैं आपको। 1900 का कोड आपने ले लिया जीरो, अब 47 का कोड ले लीजिए, तो 47 को आप फिर से 7 से डिवाइड करिए। जब आप 7 से डिवाइड करेंगे तो आप उसका केवल रिमाइंडर लेंगे, रिमाइंडर लेंगे तो कितना बचेगा आपको, इधर 7 से डिवाइड करिए कितना होगा रिमाइंडर आपको, 5 बचेगा रिमाइंडर, क्योंकि 49 कट रहा है, उधर साइड 42 कट रहा है, तो 42 और प्लस 5 यानी 5 रिमाइंडर बचा, इसको इधर 5 ले लिया। अब यहीं तक खत्म नहीं हुआ, आपने ले तो सब लिया, 15 ले लिया, अगस्त कंसीडर कर लिया, 19 कंसीडर कर लिया, 14, 47 कंसीडर कर लिया, सॉरी। तो अब जब आपने 47, अब ये कर, कर दिया आपने सब, इसमें एक एक्स्ट्रा स्टेप ये है कि अगेन इस 47 को आपको 4 से डिवाइड करना है। अगेन 47 को, ये जो लास्ट के दो डिजिट है, इनको एक बार 7 से डिवाइड करके रिमाइंडर लिखना है, अगली बार आपको चार से डिवाइड करना है। चार से किस हिसाब से आप डिवाइड कर रहे हैं आपको पता है? चार से क्यों डिवाइड किया जा रहा है? आप ये कंसीडर कर लीजिए कि वो leap ईयर कर, तो leap ईयर हमारा क्या होता है, याद कैसे रहेगा आपको? Leap year, leap year चार साल में एक बार आता है, तो वो उस leap ईयर को आप क्यों भूल जाएंगे? तो आप उसको करने के लिए आप चार से डिवाइड कर लीजिए कि भाई ये leap ईयर है या नहीं है, तो चार से डिवाइड करिए तो कितना आएगा, फोर वन जा फोर एंड फोर वन जा फोर, इलेवन आ गया, रिमाइंडर बच गया आपका थ्री। ठीक है, अब यहाँ पे आपको हर जगह जब आप सेवन से डिवाइड करते हैं तो आपको रिमाइंडर से मतलब रहता है, लेकिन जब आप leap ईयर वाले फोर से डिवाइड करते हैं तो आपको कितनी बार जाता है, यानी कितने leap ईयर आए। ठीक है, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में कितने leap ईयर आए, तो इलेवन, तो ये इलेवन आप यहाँ पे लिख लेंगे। ठीक है, ये आप इलेवन यहाँ पे लिख लेंगे पूरा पूरा, कोई रिमाइंडर नहीं लिखना है। चार से डिवाइड किया तो आप मतलब कितनी चीजें हुई, पहली डेट हमारी दी है तो डेट को आपने नंबर ऑफ डेज यानी सेवन से डिवाइड किया, रिमाइंडर लिखा। जब भी सेवन से डिवाइड करेंगे तो आप रिमाइंडर लिखेंगे। ठीक है, तो आपने रिमाइंडर लिख लिया, अगस्त का कोड लिख लिया, नाइनटीन हंड्रेड का कोड लिख लिया, फोर्टी सेवन को फिर सेवन से डिवाइड किया आपने और रिमाइंडर लिखा है। ठीक है, ये आपका रिमाइंडर है, ये आपका रिमाइंडर है। फिर अब आपका एक चीज आप मत भूलिएगा, leap ईयर। कई बच्चे वो स्टेप छोड़ देते हैं, उनको भूल जाता है। ठीक है, क्योंकि उनको चीजें तो इतनी ही दिखती है, पंद्रह दिखा, अगस्त दिखा, नाइनटीन दिखा, फोर्टी सेवन दिख गया, ठीक ठीक है। लेकिन हमेशा हर क्वेश्चन में leap ईयर का कंसेप्ट बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आप चूंकि नाइनटीन हंड्रेड को बेस आप ले रहे हैं तो नाइनटीन हंड्रेड से फोर्टी सेवन, नाइनटीन फोर्टी सेवन के बीच में कितने leap ईयर आए, तो ग्यारह leap ईयर आए। ठीक है, तो ग्यारह leap ईयर आ गए, तो ग्यारह leap ईयर का आपने पूरा ग्यारह लिखा, क्योंकि leap ईयर में पूरा डेज लिख लेते हैं। ठीक है, इसमें आपको अगर कंफ्यूज होना है तो कई जगह आपको ये भी मिलेगा कि इस ग्यारह को सात से डिवाइड कर दीजिए और रिमाइंडर लिख लीजिए। ठीक है, वो भी कर सकते हैं, बट उसका कोई मतलब नहीं, आप और ज्यादा कंफ्यूज मत होइए। आपको बस ये पांच स्टेप ही याद रखने हैं, एक दो तीन चार और अगला leap ईयर वाला पांच, ये पांच स्टेप, इसमें छठा मत डालिए कोई। आप चाहे इलेवन ऐड करिए और चाहे सात से डिवाइड करके चार ऐड करिए, क्या फर्क पड़ता है, कुछ भी नहीं। ठीक है, तो एडिशन तो आप जल्दी से कर सकते हो, तो आप इसका पूरा इलेवन यहाँ पे लिख लीजिए और अब आप सबको कर दीजिए ऐड। यहाँ पे आप ऐड करेंगे तो वन प्लस थ्री यानी फोर प्लस फाइव यानी नाइन, नाइन प्लस इलेवन हो गया आपका ट्वेंटी। अब इस ट्वेंटी को आप सेवन से डिवाइड कर दीजिए, ट्वेंटी डेज आ गए आपकी इफेक्टिव, इफेक्टिव डेज मिल गए। अब देख लीजिए कि रिमाइंड, अब अगेन क्योंकि वीक आपको हटा देने हैं, अगर मेरे पास आज फ्राइडे है, दस दिन बाद पूछता है कौन सा दिन होगा, तो सात दिन से मुझे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो तो रोटेट होके मंडे टू फ्राइडे ही चलेगा, सैटरडे टू फ्राइडे ही चलेगा, तो उससे मतलब नहीं, अगले एक्स्ट्रा कौन से आ रहे हैं उनसे मतलब है। तो जो नंबर ऑफ डेज मिले मैंने सेवन से डिवाइड कर दिया और रिमाइंडर देख लिया कितना बचता है, रिमाइंडर आ गया मेरा सिक्स। अब इस सिक्स का यूज कहाँ होगा, इस सिक्स का यूज़ कहाँ होगा? क्योंकि आपको डे तो कोई दिया ही नहीं है। तो इसका यूज़ यहाँ पे होगा कि आपका जो होता है संडे, वो होता है वन। पहला दिन हम संडे से स्टार्ट करते हैं, Sunday is one, Monday is two, Wednesday is three, Thursday is four, Friday is five and Saturday is, sorry, Sunday, Monday, Tuesday हम भूल गए, संडे हुआ, मंडे हुआ, यहाँ Tuesday, Tuesday is three, Wednesday is four, Thursday is five, Friday is six. ठीक है, फ्राइडे क्या है आपका सिक्स आ गया। अब सैटरडे सेवन नहीं होगा क्योंकि सेवन डेज का तो वीक ही होता है। सेवन होने का मतलब कि रिमाइंडर जीरो, सेवन होने का क्या मतलब है कि रिमाइंडर जीरो, सात को सात से डिवाइड करिए रिमाइंडर जीरो आता है ना, इसलिए इसको जीरो लिखिए। ठीक है, यहाँ पे हम केवल वन टू सिक्स लिखेंगे क्योंकि ये रिमाइंडर हम ले रहे हैं। अगर सात से किसी चीज को डिवाइड करिए तो जो रिमाइंडर होगा वो तो सात से कम ही होगा ना, सात के इक्वल आ गया यानी रिमाइंडर जीरो। तो आपके ये डेज होते हैं। आप देखिए सिक्स डेज कौन सा है, सिक्स है आपका फ्राइडे, इसका मतलब fifteenth August nineteen forty seven was a Friday. ठीक है, तो fifteenth August nineteen forty seven was a Friday, ये आपको निकल आया है। कैसे निकल आया है आपको कंसेप्ट पूरा समझ में आ गया होगा। फिर भी अगेन हम एक दो क्वेश्चंस और लेके चलेंगे जिसलिए आपको इजीली आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस इससे करिए। आप किसी को भी बता सकते हो कि कब कौन सा दिन था। मैं पंद्रह सौ निन्यानवे पूछूं, सिक्सटीन सेवेंटी एट पूछूं, एटीन एटी नाइन पूछूं, कुछ भी पूछूं आप बता सकते हैं। ठीक है, तो हम कुछ और फेमस डेट्स लेते हैं। ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी 1950 हमारा संविधान लागू हुआ था। ठीक है, तो अब इसके दिन ये कौन सा दिन था, चलिए इसको भी देख लेते हैं। जल्दी जल्दी करना है, बिना टाइम गंवाए करना है, इसलिए आप बस जल्दी जल्दी इसको करते जाइए। अब मैं कंसेप्ट आपको नहीं बताऊंगी, बस मैं आपको बताऊंगी कि मैंने क्या लिया, आप जल्दी जल्दी करिए। 26 डिवाइडेड बाय 7 करिए, रिमाइंडर कितना होता है, सात त्रिक इक्कीस, रिमाइंडर पांच। जनवरी 144 यानी 1, 1900, 0, 50 डिवाइडेड बाय 7 करिए, सेवन सेवन या फोर्टी नाइन और 1 आ गया रिमाइंडर। फिर 50 कितने leap ईयर हो गए आपके, 4 से डिवाइड करिए, बारह चौक अड़तालीस यानी 12 leap ईयर। इस 12 को एक साथ लिखना है, ऐड कर दीजिए, पांच step complete. 12, 113, 114 and 5, 19 divided by 7 करिए, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और प्लस फाइव नाइनटीन, फाइव। फिफ्थ कौन सा डे है, संडे हो गया 1, Monday 2, Tuesday 3, Wednesday 4, Thursday 5, यानी आपका Thursday, it was a Thursday.
ठीक है, कितना जल्दी हुआ, कितना, कितने सेकंड्स में निकाला हमने? टेन सेकेंड्स मैक्सिमम या फिफ्टीन ट्वेंटी सेकेंड्स, इससे ज्यादा नहीं निकला। ठीक है, चलिए एक अब जल्दी जल्दी आप, मैं आपको चलिए मुझे ज्यादा तो कुछ याद नहीं है, एक काम करते हैं, डेट ऑफ बर्थ जो हम मेरे फैमिली की जो डेट ऑफ बर्थ है, कई मेरे सिस्टर्स की, ब्रदर्स, ब्रदर की, उनकी डेट ऑफ बर्थ मैं निकालती हूँ। So I will get to know कि एकदम सही आंसर दे रहा है एंड I can आपको आप इजीली बता सकते हैं इसको। I can prove कि आप within five ten seconds twelve seconds अगर जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप निकाल लेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। ट्वेंटिएथ नवंबर 1991, ठीक है, चलिए देख लेते हैं 20 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को कौन सा दिन था। जल्दी जल्दी करते हैं, 20 को 7 से डिवाइड करिए, रिमाइंडर आया 6, नवंबर का आपने लिया 146, तो दिसंबर नवंबर यानी 4, 1900 का कोड 0, 91 का 7 से डिवाइड करिए, तेरह सात इक्यानवे, थर्टीन सेवन जा यानी पूरा यानी 0 आ गया रिमाइंडर। अब आप 91 को 4 से डिवाइड करिए to get, get to know about the leap years, तो 4 टू ज़ा एट हो गया, 1 आया 11 आ गया, और 4, uh, टू ज़ा एट, ठीक है, कितने हो गए 22 आ गया, 22 4 26 6 32 आ गया, 32 डिवाइडेड बाय 7 करिए, कितना रिमाइंडर आ गया आपका, सात चौक अट्ठाईस, चार बत्तीस, चार फोर यानी Wednesday, it was a Wednesday, yes this is birthday of my younger brother, Wednesday, it was a Wednesday. ठीक है, चलिए अभी देखते हैं और कुछ डेट्स, मजा आता है ऐसे क्वेश्चंस करने में। ठीक है, आप लोग भी अपनी फैमिली में सबके डेट्स पूछेगा, आप अपने मम्मी पापा के डेट्स पूछ सकते हो and you can tell them कि आप किस दिन पैदा होते हैं, क्योंकि देखिए हमारे मम्मी पापा को उनके डेट्स नहीं याद होंगे शायद, ठीक है, मोस्ट ऑफ मतलब I can surely से कि 70-80% लोगों को मम्मी पापा को अपनी डेट्स नहीं याद होंगे, एटलीस्ट 50% तो ऐसा होगा ही। तो आप भी ये ट्रिक करके देखिए, बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, मैं जब पढ़ती थी तो I use to do this, तो आप भी करिएगा। चलिए करते हैं, ट्वेंटी सिक्स्थ दिसंबर 1961 कौन सा दिन है, करके देखते हैं। ट्वेंटी सिक्स डिवाइडेड बाय सेवन करिए, सात त्रिक इक्कीस, पाँच आया, दिसंबर 6 आया, नाइनटीन जीरो हुआ, सिक्सटी वन सेवन से डिवाइड करिए, सात आठ छप्पन, पाँच इकसठ यानी फाइव आ गया, एंड फिर 4 से डिवाइड करिए तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी होता है तो 15 आ गया। ठीक है, ऐड कर दीजिए, पंद्रह पाँच बीस, twenty, twenty six and five, thirty one हो गया, thirty one divided by seven कर दीजिए, रिमाइंडर आ गया आपका 3, 3 का मतलब होता है आपका Sunday, Monday and Tuesday, it was a Tuesday.
Yes, my mom was born on Tuesday. ठीक है, सो इस तरीके से आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। एक काम करिए, आप मुझे सब लोग अपने, अ, सिबलिंग्स की और अपनी डेट ऑफ बर्थ का डे निकाल के बताइए कि आपने कौन सा दिन लिया है एंड कौन सा डे। इससे मुझे आपका बर्थडे भी पता, आपकी बर्थ डेट भी पता चल जाएगी। ठीक है, सो बहुत इंटरेस्टिंग है, आप लोग जरूर करिए एंड मुझे बताइए कि ये क्या है, कैसे आपने कितने सेकेंड्स में किया, जैसा मैंने आपको बताया। ध्यान रखिए, आपका कोई भी एग्जाम हो, एसएससी हो, सीजीएल हो, एमपीपीसीएस हो, यूपीपीएससी हो, कोई भी स्टेट पीएससी हो, चाहे छत्तीसगढ़ पीएससी हो, बिहार पीएससी हो या आपका सी सेट हो, उसमें ये सिलेबस है एंड ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, इनसे हटके कोई क्वेश्चन नहीं देगा, यही क्वेश्चन आपको मैक्सिमम आ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, कहीं कोई प्रॉब्लम आती है, for any difficulty we are always there to help you out. So please guys do comment us. Thanks for watching, thank you.